नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद फ़ायदेमंद होती है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आज की वीडियो में हम आपको जायफल के बारे में बता रहे हैं कि जायफल कितना मज़ेदार और कितना आसान मसाला है और इसके कितने फ़ायदे हैं। जी हाँ दोस्तों, जायफल एक ऐसा मसाला है जो थोड़ा सा खट्टा मीठा होता है। जी हाँ दोस्तों, इसे किसी भी डिश में प्रयोग कर सकते हैं, पर ज़्यादातर इसे मुगलाई डिशेस में इस्तेमाल किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, जायफल को बहुत सारे खानों में इस्तेमाल तो किया ही जाता है, उसके साथ साथ मेडिसिन्स के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है और यह बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। त्वचा के लिए, बालों के लिए जायफल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जायफल किन किन बीमारियों में और कैसे कैसे इस्तेमाल किया जाता है और आपको इसका क्या क्या फ़ायदा होता है। जी हाँ दोस्तों, जायफल एक ऐसा दिया गया गिफ्ट है जो कि कई डिसीजेस को ठीक करता है। जी हाँ दोस्तों, इम्पोर्टेंट ये है कि जायफल के फ़ायदों के बारे में बहुत से लोगों को जागरूक किया जाए और उन्हें बताया जाए कि जायफल कितना फ़ायदेमंद है। जी हाँ दोस्तों, अब आपको जायफल लेना है और उसको पत्थर पर रगड़ना है। पत्थर पर रगड़ने के बाद उसमें हल्का सा पानी मिलाएं और उसका लेप बना ले। अब उस लेप को अपनी आंखों की चारों तरफ लगाना है। इससे आपकी आंखों की कोई भी समस्या नहीं होती है और आपकी आंखें हमेशा ठीक रहती हैं और आपकी आंखों की रोशनी भी बिल्कुल ठीक रहती है और आपकी आंखें बहुत टाइम तक अच्छी रहती हैं। साथ ही यदि आपकी याददाश्त कमज़ोर होती जाती है तो आप जायफल का फल खाना स्टार्ट कर दें, यह आपके लिए बेहतर होगा। जी हाँ दोस्तों, जायफल में आप थोड़ा सा शहद मिलाकर खाएंगे तो आपको खांसी से भी बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा और यह सारी कोल्ड कफ को भी दूर करता है। साथ ही आपको इससे सांस की बीमारी नहीं होती और आपको भूख कम होने की समस्या भी नहीं होती, यानी कि दोस्तों आपको भूख कम से कम लगती है और आप पतला भी हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप जायफल के पाउडर में थोड़ा सा हनी और नींबू लगाकर रात को फेस पैक बनाकर उसको अपने मुंह पर लगाएंगे और रात भर उसे ऐसे ही छोड़ देंगे और आप सो जाए, और अब उसके बाद जब आप सुबह उठेंगे तो आप अपने एक स्किन पर बहुत ज़्यादा ग्लो पाएंगे। यदि आप कुछ दिन तक डेली इसका इस्तेमाल करते हैं तो यह आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है और आपकी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। जी हाँ दोस्तों, जायफल में थोड़ा सा पानी मिलाकर इसे अपने बालों की मसाज करें। अब उसको थोड़ी देर बाद पानी से धो लें और इससे आपके बाल thick और मजबूत हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, जिनको नींद ना आने की बीमारी हो, यानी कि जिनको tension के कारण रात्रि में नींद ना आती हो, तो उसको जायफल के पाउडर को लेना है और उसको दूध में मिलाकर पीना है। दोस्तों, रात के समय ही आपको इसका सेवन करना है और गर्म दूध के साथ इसका सेवन करना है। यदि आप इसका गर्म दूध के साथ सेवन करती हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा और आपको नींद भी अच्छी आएगी। जी हाँ दोस्तों, एक एज के आने के बाद हमारे जोड़ों में, घुटनों में दर्द होने लग जाता है, तो आप थोड़े से तिल के तेल में जायफल का चूर्ण मिलाकर अपने गोड़ों पर लगाएं तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा, आपके गोडे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, यदि आपके पैर में मोच आ गई हो या कहीं आपको चोट लग गई हो तो जायफल को उसमें थोड़ा सा मिलाकर सरसों के तेल को गर्म कर कर उस पर लगाएं तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा और आपकी चोट सारी ठीक हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, यदि आपके फेस पर wrinkles आना स्टार्ट हो गए हैं तो यदि आप जायफल को पीसकर अपने wrinkles पर लगाना स्टार्ट करेंगे तो आपके wrinkles कुछ ही दिनों में गायब हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, जायफल सुधार करता है हमारी याददाश्त वापस लाने में। जिन लोगों की याददाश्त चली जाती है या उनको भूलने की बीमारी हो जाती है तो जायफल उनके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। इस फल का इस्तेमाल करने से हमें बहुत ज़्यादा फायदा होता है। ये हमें चिंता से लड़ने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, प्रतिरोध क्षमता में वृद्धि भी करता है। जायफल में कुछ ऐसे एलिमेंट होते हैं, कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन और मिनरल जैसे इसमें तत्व भी पाए जाते हैं, जो कि हमारे स्वास्थ्य शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। तो दोस्तों, देखा आपने कि जायफल के कितने ज़्यादा फायदे हैं और यह आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, आप भी जायफल का इस्तेमाल कर अपने शरीर को स्वस्थ बना सकते हैं, क्योंकि दोस्तों स्वास्थ्य ही जीवन होता है। यदि आप हमारा वीडियो देख रहे हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि हमें कुछ ऐसे और वीडियोस बनाने की बहुत ज़्यादा प्रेरणा मिलती है। तो दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए।